दोनों कप्तान मैच रफ्री के साथ टॉस के लिए तयार टेल्स इस जपाल एंड टेल्स इडीज बहुत ही अच्छा टॉस जीते हैं ये परिस्तितियों का पूरा उप्योग करना होगा अब एक रुमांचक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अंपायर नए गेन के साथ और ये ये तेज गेन बास को लाया जा रहा है इंडियास बिगस फैशन सेल एंड फ्रीजन सेल इस लाइव एंजोई 50-80 परसंट औफ अबनियो प्रीजन सेल प्रीजन सेल प्रीजे आपड रहे होगा इस लग्वेज्ट कर दो लोग्त अब बोलिंग में परिवर्तन तेज गेन बास को लाया जा रहा है बोलिंग बोलिंग कर दो कर दो अजय आर आर दिप नहती ही? बहुत ही अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्ले बास नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई किया है एक फास बोलर्स की इनोंने अब हमें गेंद और यहाओ सीधा फील्डर के हाथ में कैश दे बैठे है यहां बल्ले बास बड़ नहीं पाये थे यहां गेंद को ठीक से थोड़ी सी टाइमिंग में चूप हुई और गेंद सीधे फील्डर के हाथ में ओहो हो उठा के खेल दिया है खुपसूरत शौट और यह सीधा बाउंडरी के पार बहुत ही आकरामक बल्ले बास है ये विशो क्रिकेट में इनकी दीमी गती की गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं सवापस हो सकती है जिस तरह की शौट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बास अक्सर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विशो क्रिकेट गवा देते हैं इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच बूच और नियंत रण के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ शांदार शौट चार रण सवाल तो यहाँ सुफ फ्लेस्मेंट का ही था और गेंद फील्डरों के बीच में से चीरते हुए चली गई चलिए देखते हैं के अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी इप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ चे रहं एसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वह क्या बात है और यह शॉट बस एक रहन ही निकाल पाए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बोलिंग में परिवर्तन तेज गेनबास को लाया जा रहा है चुरा लिया है एक रण बड़िया रण इन बेट्वीन डिकेट्स के लिए डीप एक्स्ट्र कवर पे फील्डर मौजूद बहुती बड़िया शॉट बहुती बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बनले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है यह तो तौफे में दी गई गेन थी और बनले बास बिल्कुल भी नहीं चुके उठा के खेल दिया है और यह छे रण एक पल के लिए तो मानो ऐसा लगा कि सीधा कॉमेटरी बॉक्स में आ रही है यह यह एक ऐसे बल्ले बास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं बल्ले बास तो ऐसे कॉन्फरेंस में हैं कि बॉलर को बता रहे हैं कि अगली बॉल कहां मारेंगे दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुलके खेलते हैं मानो हर बॉल पे छक्का मार देंगे गेंदबास और बल्ले बास के बीच में गर्मा गर्ने गेंदबास कुछ कहते हुए बल्लेबास को और हो कहते हैं जाओ अपनी बॉलिंग कराओ जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है, जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ खेल दिया है गैप में और ये एक रन इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनों बल्ले वाजों के बीच में बढ़ी आरानी मेट्वी नवकेट्स डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहां गेनबास को बल्ले वाज बहुत आसानी से उन्हें चोके चक्के लगा रहे हैं बहुत ही बढ़िया पिच रही है यह शुरूरात में गेनबास को मदद जरूर मिली लेकिन अग बल्ले बाजी के लिए एक दम अनुकूल है बोलिंग में परिवर्तन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां और यह शॉट बस एक रहन ही निकाल पाए डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद शॉट गेनबास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और चक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे खुबसूरत शॉट और चार रन गेनबास के चक्के छुडाते हुए बॉल सीधे बाउंडरी रेका के उस पार बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों के बीच एक महत्रपूर्ण पारी बैटिंग टीम के लिए सुनेहरे फॉर्म में है यह आजकल आप में अगर एक गलती कर दी तो यह उसका पूरा फाइदा उठाएंगे उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रन है चुरा लिया है एक रन बड़िया रन बिट्मिन दे विकेट्स इनिंग की आखरी बॉल यह रही आपके सामने में खेल दिया है गाप में और यह एक रन इसी के साथ पहले इनिंग्स की समाप्ती यह देखना बहुती दिल्चस्प होगा कि क्या रन नीती के साथ आते हैं बले बाज यहाँ इसे चेस करने और यह आ रहे हैं दो विकेट्स अमाल के खेलना होगा यहाँ मैच एक बहुती रोमांचक मोड पर तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस छोड से India's biggest fashion sale end of reason sale is live enjoy 50 to 80% off and many offers on बोलिंग में परिवर्थन बोलिंग में परिवर्थन शोपलिट क्रीम और बिस्किट बॉल्स वाली नई 5-star 3D जो खाए अलग लेवल पिखो जाए जिस तरह की शोट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं ये गेंबास अकसर बल्ले बास बैक फूट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बहुती अच्छी ठाल मेल तोनों बल्ले वासुत बीच में बढ़ी आराणी में टूइन रिकेट्स टीप पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे बहुत ही सरल शॉट था ये बल्ले बास का गेन की रफ्तार का पूरा उप्योग करते हुए गेन को पहुचा दिया है बांडरी लाइन के उस पार उठा के खेल दिया है शांदार बल्ले बासी और ये छे रन बल्ले से निकलते ही अपनी किस्मत लिखुए इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है और ये स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी यहां बल्ले बास की ही और बहुत ही अच्छी स्टंपिंग रिगाश होकर पेविलियन की तरफ लॉट देगे फिल्ड लगा रखी थी ऐसी ही शॉट के लिए और बल्ले बास सीधा फिल्डर को कैश दे बैठे बहुत ही अच्छी रन नीती बॉलर की बहुत ही उंदा बॉलिंग कर रहे हैं ये जानते हैं कि बल्ले बास उन्हें उसी दिशा में खेलने की कोशिश करेंगे और फिलाल तो बल्ले बास पे पूरी तरह हावी है ये इन्हें अपने लाइन और लेंग्ध को यहां सुधार ना होगा अगरना पल्ले बास तो इन्हें माफ करने के मूड में नहीं है बहुत इखराब गेन और ये वाइट बॉल जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा चुरा लिया है एक बड़िया रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोक सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से बहती बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रनिंग मिट्वीन दे विकेट्स बहती बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रनिंग मिट्वीन दे विकेट्स बड़ी ही बतकिस्मत रहे वहाँ बड़ी ही प्यारी गेम थी इस बॉल पे विकेट्स जरूर मिलनी चाहिए थी बिचले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट में फील्डर मौजूद बहतरी इंग शॉट गेंज सीमा रिखा के बाहर और चार रन फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अम्पायर नॉट आउट देते हुए जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बढ़ा ही लूट शोर्ट खेल गए रंडिक बढ़ानी की कोशिश में इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहां बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंबाज के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बहुत ही अच्छा गैप निकाल रहे हैं आज बहुत ही सटीक प्लेस्मेंट बले बास का जब ये अपने रंग में आ चाते हैं तो मानो जैसे पूरी स्टेडियम में होली खेली जा रही है खेम दिया है गैप में और ये एक रंग बहुत ही अच्छी रंड नी थी यहां बले बास को देखते हुए एक्स्ट्र कवर पे फिल्डर लगाया है पूरी तरह मिस किया वहाँ बहुत ही निराश होंगे वहाँ मौका तो था पिछली गेन पे पर पूरी तरह चुके बहुत ही खराब गेन और ये वाइट बॉल जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा अंपायर का इशारा वाइट बॉल अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहाँ गेन बास को बल्ले बास बहुत आसानी से उन्हें चौके चख्के लगा रहे हैं निराश होकर पैविलियन की तरफ लॉक तरियो बहुत ही बढ़िया गेन्द अंदर गुसी और सीधा विक्टो पे जा लगी बल्ले बास अपनी पहली गेन्द की तयारी करते हुए बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लैंड के पार छे रन चलिए देखते हैं के अगली गेन्द स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बहुत ही अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले बासों के बीच में बढ़िया रनिंग बिट्वीन विकेट्स इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोख सकता एक एक एक्ष्टा रन चुराने से ओह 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 उठा के खेल दिया है खुबसूरत शौट और ये सीधा बाउंडरी के पार और इसी के साथ जीत का लक्ष प्राप्ट दोनों बल्ले बज यहां एक दूसरे को जीत की बधाया देते हुए दोनों तीमों के प्लेएर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटलमेंस की let's congratulate our man of the match and catch him for a few words I felt I was in top form today and I'm really glad I could contribute towards the team